दोस्तों, कुछ देर पहले ना मैंने pnb बैंक का अपना एक नया atm card के लिए apply किया हुआ था और फाइनली कुछ दिन में मेरा नया atm card यानी कि debit card मेरे घर के एड्रेस पर मुझे मिल चुका है। अगर आप भी अपना एक नया atm card के लिए apply करना चाहते हैं तो क्या-क्या प्रोसेस रहेगा, कितने दिन में आपको मिलेगा, इसके अलावा अगर आपके एड्रेस पर नहीं आता है तो आपको क्या करना चाहिए, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। इसलिए वीडियो को ध्यान से और पूरा देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। अपने फोन पर pnb वन एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको सिंपली इसको ओपन करना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल पिन, एम पिन को एंटर करना है और लॉगिन हो जाना है। अगर आपने अब तक यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है, अकाउंट नहीं बना है pnb वन के ऊपर, तो कैसे आपको इस एप्लीकेशन में first time रजिस्ट्रेशन करना है, इस पर कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ मैंने, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप बाद में इस वीडियो को जरूर देखिएगा। उसके बाद जब आप रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे तो इस तरीके से आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपना एम पिन को एंटर करना है, जो भी मोबाइल पिन आपने बनाया था 4 नंबर का। उसके बाद आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे। सबसे नीचे आप देखेंगे यहाँ पर एक सर्विसेज का एक ऑप्शन है, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर जितनी भी सर्विस pnb बैंक की ना, सारी की सारी आपके सामने नजर आ जाएगी। तो अभी हमें debit card apply करना है यानी कि atm card, तो उसके लिए आपको डेबिट कार्ड्स के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ना आपको सबसे पहले ये चेक करना होगा कि जो आपका बैंक खाता है उस पर पहले से कोई atm card एक्टिवेट तो नहीं है, debit card एक्टिव तो नहीं है। सबसे पहले आपको उसको ब्लॉक करवाना होगा अगर आपका कोई debit card यहाँ पर एक्टिव है तो। नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको जो है हॉट लिस्ट debit card का एक ऑप्शन है, आपको क्लिक करना है इसके ऊपर। अब यहाँ पर देखिएगा आपको अपना अकाउंट नंबर को सेलेक्ट करना होगा, जस्ट आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपका जो है इस तरीके से दिखाई देगा कि भाई इस अकाउंट में ना अभी हमारा फिलहाल कोई भी debit card लिंक नहीं है, no cards linked for the selected account number, यानी कि अब मैं नया कार्ड के लिए apply कर सकता हूं आसानी से। अगर आपका यहाँ पर कार्ड दिखाता है तो सबसे पहले आपको उसको ब्लॉक करवाना पड़ेगा। ब्लॉक चाहे तो आप कस्टमर केयर नंबर पर कॉल करके ब्लॉक करवा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है नए atm card के लिए apply करना होता है। चलिए हम वापस बैक आ चुके हैं और यहाँ पर अब आपको क्लिक करना है apply for new debit card. जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर को सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद जो भी आप अपने atm card के ऊपर नाम चाहते हैं आपको अपना नाम को एंटर कर लेना है इस बॉक्स में और उसके बाद करना नीचे से कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी टी पिन आपने बनाया था, जब भी आपने first time pnb one application पे रजिस्ट्रेशन किया था, तो उसी टी पिन को आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। अगर आप टी पिन भूल चुके हैं तो नीचे से आप इसको फॉरगेट टी पिन कर लेना, आप नया अपना टी पिन बना लेना। चलिए हम अपना टी पिन एंटर करते हैं। उसके बाद आप देखिएगा यहाँ पर हमने अपना एक नया रिक्वेस्ट डाल दिया है debit card के लिए। अब आप 2 से 3 दिन का वेट करेंगे, उसके बाद आपके सामने इस तरीके से गाइस जो है एक आपके नंबर पर जो है एसएमएस आएगा pnb बैंक की तरफ से, जिसमें आपको डॉकेट नंबर दिया जाएगा स्पीड पोस्ट का, यानी कि स्पीड पोस्ट का जो डॉकेट नंबर है, जब भी आपका atm card भेजा जाएगा तो कुरियर के थ्रू भेजा जाएगा, तो उसको आप आसानी से ट्रैक कर पाएंगे। और ट्रैक कैसे आपको कुरियर को करना है, इस पर भी कंप्लीट एक वीडियो बनाया हुआ मैंने, अगर आपको देखना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप बाद में इस वीडियो को जरूर देखना। अब यहाँ पर मैं आपको एक जरूरी बात बता देता हूं, जब भी आपका debit card speed post के थ्रू आपके घर के एड्रेस पर भेजा जाता है और आप घर पर कभी अवेलेबल नहीं होते हैं या आपका एड्रेस मिसमैच होता है, यानी कि आपका एड्रेस मैच नहीं होता है, तो गाइज उसके बाद जो आपका debit card है, atm card है, वो आपकी होम ब्रांच में चला जाता है, यानी कि जहां पर आपने अकाउंट खुलवाया था वहां पर चला जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आपको जाना है अपनी होम ब्रांच में और आपको वहां पर बोलना है कि मेरा एक atm card आया हुआ था कुरियर के थ्रू और मेरे होम ब्रांच में आया हुआ है, मुझे मेरा atm card दे दो। उसके बाद आप वहां से अपना आसानी से अपना atm card कलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद गाइज आपको कैसे अपना atm card का पिन बनाना है, इस पर मैंने कंप्लीट दो वीडियो बनाया हुआ है। जैसा पहला वीडियो है कि एटीएम मशीन में जाके आपको पिन कैसे जनरेट करना है और दूसरा वीडियो है कि आप घर बैठे अपने मोबाइल फोन से कैसे पिन जनरेट कर सकते हैं। दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को जरूर देखना। और गाइज आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा।